नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Crazy GkTrick के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। आज का वीडियो लेक्चर काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। आज के वीडियो लेक्चर में हम geography या फिर एनवायरनमेंट से रिलेटेड एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस करेंगे। टॉपिक का नाम है Biosphere रिजर्व या फिर इसको हिंदी में हम बोलते हैं जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र। किसी भी एग्जाम के दृष्टिकोण से, चाहे वो यूपीएससी का एग्जाम हो, स्टेट पीसीएस हो, एसएससी हो, रेलवे हो या फिर कोई स्टेट का एग्जाम हो, सभी एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण टॉपिक होता है और अक्सर इस टॉपिक से एग्जाम में क्वेश्चन के आने की संभावना हमेशा रहती है। ठीक है, जितने भी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हैं, कोशिश करेंगे कि हम इनको इजीली याद कर पाएं, है ना, क्योंकि ज्यादातर जैवमंडल जो आरक्षित क्षेत्र हैं या फिर Biosphere रिजर्व हैं, किसी नेशनल पार्क के नाम है, किसी माउंटेन पीक के नाम है, पर्टिकुलर किसी राज्य का कोई जिला है खास तो उसके नाम पर है, तो इनको हम कोशिश करेंगे सारे नेशनल, सारे जो Biosphere रिजर्व हैं आज के ही लेक्चर में हमें याद हो जाए। ठीक है, तो वीडियो लेक्चर काफी महत्वपूर्ण होने वाला है, आप लेक्चर को अंत तक जरूर देखिए। चलिए सीधे हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, है ना, और इसको समझते हैं। तो सबसे पहले इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हम समझ लेते हैं कि आखिर Biosphere रिजर्व होता क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या होती है। ठीक है, तो सबसे पहला आपको जो पॉइंट रख, याद रखना है वो याद रखना है कि जो Biosphere रिजर्व होते हैं ये जैव विविधता है ना, जैव विविधता, जैव विविधता के बड़े क्षेत्र होते हैं, बायोडायवर्सिटी के बड़े क्षेत्र होते हैं। इससे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि आखिर जैव विविधता होता क्या है या फिर बायोडायवर्सिटी होता क्या है। ठीक है, मान लीजिए ये कोई एक क्षेत्र है पर्टिकुलर, ठीक है, अब यहां पे जो है जैव विविधता काफी ज्यादा है, बायोडायवर्सिटी काफी ज्यादा है। तो जैव विविधता का मतलब क्या है, पर्टिकुलर इस क्षेत्र में पाए जाने वाले, चाहे वो वनस्पति हो, पेड़ पौधे हो, कीड़े मकोड़े, छोटे जीव जंतु हों, बड़े जीव जंतु हों, इनमें विविधता पाती, विविधता पाई जाती हो, मतलब अलग-अलग प्रकार के जीव जंतु, अलग-अलग प्रकार की वनस्पतियां, पेड़ पौधे पाई जाती हैं। ऐसे क्षेत्रों को हम क्या बोलते हैं, जैव विविधता वाले क्षेत्र बोलते हैं, है ना। यहाँ पर बायोडायवर्सिटी सर्वाधिक देखने को मिलती है। ठीक है, तो ऐसे क्षेत्र जो जैव विविधता के बड़े क्षेत्र होते हैं, ठीक है, वहां के पूरे के पूरे इकोसिस्टम या फिर पारिस्थितिकी तंत्र को क्या किया जाता है, संरक्षित कर दिया जाता है। इनको ही हम बोलते हैं Biosphere रिजर्व। ठीक है, अब पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत क्या आ जाएगा, वहां पर रहने वाले जीव जंतु आ जाएंगे। ठीक है, जो भी कीड़े मकोड़े हैं, जीव जंतु हैं, वहां पर जो भी वनस्पतियां हैं, है ना, वनस्पतियां हैं वो आ जाएंगी। कोई माउंटेन है, पर्वत है, वो आ जाएगा। कोई जलाशय है वो आ जाएगा। साथ ही साथ यदि कोई मानव अधिवास है, कोई मानव अधिवास, कोई मानव अधिवास है तो वो भी इस Biosphere रिजर्व के अंतर्गत आ जाता है। तो इतनी चीजों को संरक्षित किया जाता है किसी भी बायोस्फीयर रिजर्व के अंतर्गत। जैसे हम राष्ट्रीय उद्यान पढ़ते हैं तो राष्ट्रीय उद्यान का उद्देश्य क्या होता है? वहां पर रहने वाले जीव जंतुओं को संरक्षित करना। टाइगर प्रोजेक्ट का उद्देश्य क्या होता है? टाइगर को संरक्षित करना। उसी प्रकार से जो बायोस्फीयर रिजर्व होते हैं उसमें जीव जंतु, वहां पाए जाने वाले जीव जंतु, कीड़े मकोड़े, वनस्पतियां, पेड़ पौधे, ठीक है, जिनमें विविधताएं हैं, इन सभी को संरक्षित करना। साथ ही साथ वहां पर यदि कोई पर्यावरण है, जलाशय है, मानव मानव अधिवास, मतलब संपूर्ण इकोसिस्टम को ही वहां पर क्या कर दिया जाता है? संरक्षित कर दिया जाता है। तो ये होती है इसकी डेफिनेशन, आपको याद रखना है, यहां पर भी लिखी हुई है। देखिए, बायोस्फीयर रिजर्व जैव विविधता या फिर बायोडायवर्सिटी के बड़े क्षेत्र होते हैं, ठीक है, जहां संपूर्ण पारिस्थितिकी तंत्र या फिर इकोसिस्टम को ही संरक्षित कर दिया जा कर दिया जाता है, ठीक है। अब इस पारिस्थितिकी तंत्र में क्या जाएगा? वनस्पतियां आ जाएंगी, फ्लोरा जिसको हम बोलते हैं, जीव जंतु आ जाएंगे, कीड़े मकोड़े आ जाएंगे, पर्वत आ जाएंगे, यदि कोई जलाशय है तो जलाशय आ जाएगा, अर्थात संपूर्ण इकोसिस्टम को ही संरक्षित कर दिया जाता है। साथ ही साथ महत्वपूर्ण क्या है कि वहां पर यदि कोई मानव आबादी निवास कर रही है, कोई मानव अधिवास है, तो उसको भी संरक्षित कर दिया जाता है, आपको याद रखना। जैसे कि आप देखते होंगे जो वनीय क्षेत्र होते हैं, ठीक है, वहां पर बहुत सारी जनजातियां निवास करती हैं जो कि काफी सालों से वहां पर निवास कर रही हैं, हजारों सालों से निवास कर रही हैं, ठीक है, तो साथ ही साथ उनको भी वहां पर संरक्षित कर दिया जाता है, आपको याद रखना है। दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट क्या है, जो बायोस्फीयर रिजर्व होते हैं, ठीक है, एक बायोस्फीयर रिजर्व में एक से अधिक नेशनल पार्क या फिर वन्य जीव अभ्यारण्य आ सकते हैं, ठीक है। क्या बोल रहा हूं मैं, फिर से रिपीट करता हूं, एक बायोस्फीयर रिजर्व में एक से अधिक राष्ट्रीय उद्यान जिसको हम नेशनल पार्क बोलते हैं, या फिर एक से अधिक वन्य जीव अभ्यारण्य या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आ सकती हैं, ठीक है। तो याद रखना है, एक से अधिक नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इसके अंतर्गत आ जाती हैं। इसके अलावा इसका विस्तार स्थलीय क्षेत्र तक सीमित नहीं होता, मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ किसी वन क्षेत्र को ही यहां पर संरक्षित किया जाएगा, इसके अंतर्गत कोई तटीय क्षेत्र या फिर समुद्री इकोसिस्टम है ना, या फिर समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र जो है उसको भी यहां पर संरक्षित किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल मन्नार की खाड़ी आरक्षित क्षेत्र, ठीक है, जो आप देखेंगे हमारे यहाँ जो तमिलनाडु है, ये दक्षिण भारत हो गया, यहाँ पर श्रीलंका हो गया, यहाँ पर आप देखते होंगे तमिलनाडु राज्य है, यहाँ पर मन्नार की खाड़ी है, ठीक है। तो यहाँ पर मन्नार की खाड़ी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है, जो कि एक समुद्री जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है। यहाँ पर समुद्री जैव विविधता या फिर बायोडायवर्सिटी देखने को मिलती है, ठीक है। तो याद रखना है, सिर्फ कोई वनीय या फिर स्थलीय, सॉरी, कोई वनीय या फिर स्थलीय क्षेत्र को संरक्षित नहीं किया जाता, बल्कि समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र को भी यहां पर संरक्षित किया जाता है। तो ये सारी डेफिनेशन के अंतर्गत ही आ जाता है बायोस्फीयर रिजर्व की, आपको याद रखना है। एक बार हम रिवीजन कर लेते हैं कि आखिर बायोस्फीयर रिजर्व क्या होता है। पहला पॉइंट याद रखना है कि जो बायोस्फीयर रिजर्व होते हैं, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र होते हैं, ये जैव विविधता या फिर बायोडायवर्सिटी के बड़े क्षेत्र होते हैं। यहाँ पर पाए जाने वाले जीव जंतु वनस्पतियों में और काफी विविधताएं देखने को मिलती हैं, ठीक है। यहाँ का जो भी इकोसिस्टम होता है, अब इकोसिस्टम में सब कुछ आ जाता है, पर्वत, जलाशय, जीव जंतु, वनस्पतियां, उन सभी को ही यहाँ पर संरक्षित कर दिया जाता है। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट यह है कि यहाँ पर जो मानव आबादी, मानव अधिवास है, उसको भी संरक्षित कर दिया जाता है। एक Biosphere रिजर्व में एक से अधिक नेशनल पार्क और राष्ट्रीय उद्यान या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आ सकती हैं। इसके अलावा स्थल के साथ साथ तटीय या फिर समुद्री समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र भी इसके अंतर्गत आ सकता है, ठीक है, इतना आपको याद रखना। दूसरा पॉइंट जो महत्वपूर्ण है वो ये है कि भारत में कितने जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हैं। तो टोटल भारत में 18 Biosphere रिजर्व हैं या फिर जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र हैं, ठीक है, कितने हैं? 18 हैं, जिसमें से 12 को यूनेस्को के man and biosphere reserve programme के तहत शामिल किया गया है, ठीक है। इसको पॉइंट को ध्यान से समझना, यहां पर बच्चे काफी कंफ्यूज होते हैं, ठीक है। देखिए टोटल जो भारत सरकार के द्वारा चिन्हित किए गए हैं Biosphere रिजर्व भारत में, उनकी संख्या कितनी है? 18 या फिर 18 है, ठीक है। ये भारत सरकार के द्वारा घोषित किए गए हैं कि चिन्हित किए गए हैं कि भारत की तरफ से 18 Biosphere रिजर्व हैं। जबकि यूनेस्को जो कि यूएन की एक संस्था है, अब कमेंट में बता दीजिए कि यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, ठीक है। तो यूनेस्को का जो एक कार्यक्रम है जिसका नाम है man and biosphere reserve programme, ठीक है। ये प्रोग्राम क्या है शॉर्ट में बता देता हूं। पूरे विश्व भर के जो देश हैं, ठीक है, इनका एक संयुक्त प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम यह कहता है, शॉर्ट में आपको समझा देता हूं कि जो भी जो भी देश हैं, ठीक है, वो अपने यहाँ पर ऐसे जो बायोडाइवर्सिटी वाले क्षेत्र हैं उनको चिन्हित करें और Biosphere रिजर्व के रूप में घोषित करें, ठीक है। तो ये प्रोग्राम यही बोलता है। तो जितने भी देशों की सरकारें हैं, ये इनका एक प्रोग्राम है, आपको याद रखना, जो कि यूनेस्को का खासतौर पर प्रोग्राम है। और ये कब आया था? 1971 में ये प्रोग्राम आया था, ठीक है। तो यूनेस्को के द्वारा जो भारत के Biosphere रिजर्व को चिन्हित किया गया है या फिर मान्यता दी गई है, उनकी संख्या कितनी है? 12। तो 18 में से 12 Biosphere रिजर्व ऐसे हैं जो कि यूनेस्को के इस प्रोग्राम के अंतर्गत हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, इसके अलावा भारत सरकार ने ये योजना कब लाई थी? तो 1986 में, है ना, भारत सरकार के द्वारा ये योजना लाई गई थी, Biosphere रिजर्व को चिन्हित करने की योजना, आपको याद रखना है। इसके द्वारा भारत सरकार के द्वारा वर्तमान में 18 Biosphere रिजर्व भारत में मौजूद है, ठीक है। इसके अलावा जो ये कार्यक्रम है यूनेस्को का man and biosphere reserve programme, तो ये कब आया था? 1971 में आया था। प्रीलिम्स या फिर अन्य वनडे एग्जाम के दृष्टिकोण से ये ईयर कई बार पूछ लिए जाते हैं, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो I think इतनी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी कि Biosphere रिजर्व क्या होते हैं, ठीक है, भारत के द्वारा कितने घोषित किए गए हैं, यूनेस्को का जो ये प्रोग्राम है इसके द्वारा कितने वर्तमान में भारत में Biosphere रिजर्व है, ठीक है। चलिए अब एक एक करके हम Biosphere रिजर्व यहाँ पर पढ़ें, उससे पहले थोड़ा सा डिस्कस और कर लेते हैं, ठीक है। अब जो एक Biosphere रिजर्व होता है उसमें तीन क्षेत्र होते हैं, ठीक है। सबसे अंदर जो ये आपको क्षेत्र दिखाई दे रहा है इसको हम बोलते हैं कोर जोन। क्या बोलते हैं इसको समझ लीजिए, ठीक है, सबसे अंदर जो ये क्षेत्र आपको दिखाई दे रहा है इसको हम बोलते हैं कोर जोन। ठीक है, इसके बाद वाला जो आपको ये क्षेत्र दिखाई दे रहा है इसको हम बोलते हैं बफर जोन। क्या बोलते हैं? Buffer zone. और सबसे लास्ट का जो ये आपको यहां पर क्षेत्र दिखाई दे रहा है इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं संक्रमण क्षेत्र या फिर ट्रांजिशन जोन इसको हम बोलते हैं। ठीक है, ट्रांजिशन जोन या फिर संक्रमण क्षेत्र इसको हम बोलते हैं। अब ये क्या होते हैं इसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। किसी भी बायोस्फीयर रिजर्व में ये तीन पार्ट होते हैं। कोर जोन वो होता है जहां पर सिर्फ मॉनिटरिंग की जाती है। क्या की जाती है यहां पर? मॉनिटरिंग की जाती है, फिर अनुसंधान के कार्य थोड़ा बहुत यहां पर किए जाते हैं, है ना। सिर्फ मॉनिटरिंग का यहां पर कार्य किया जाता है, किसी भी प्रकार की मानव गतिविधि यहां पर नहीं होती है। ऐसा नहीं कि आप वहां पर पर्यटन के लिए चले गए, है ना, या फिर वहां पर आपने निवास कर लिया, तो किसी भी प्रकार की मानव गतिविधि यहां पर क्या होती है, सख्त यहां पर मनाही होती है। सिर्फ मॉनिटरिंग यहां पर की जा सकती है, थोड़ा बहुत रिसर्च का काम यहां पर किया जा सकता है। दूसरा क्षेत्र जो होता है इसको हम बोलते हैं बफर जोन। यहां पर क्या क्या अलाउ होता है? यहां पर थोड़ा बहुत मात्रा में, है ना, बहुत ही नाके बराबर टूरिज्म हो सकता है, है ना। इसके अलावा अनुसंधान, शोध और अनुसंधान के कार्य यहां पर हो सकते हैं। इसके अलावा मॉनिटरिंग वगैरह वाले कार्य यहां पर हो सकते हैं। अगला जो क्षेत्र होता है जिसको हम संक्रमण क्षेत्र बोलते हैं, ट्रांजिशन जोन बोलते हैं, यहां पर क्या, यहां पर मानव अधिवास, जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया था, मानव अधिवास यहां पर पॉसिबल है, टूरिज्म यहां पर हो सकता है, शोध वगैरह के कार्य यहां पर हो सकते हैं। तो ये मुख्यतः किसी भी बायोस्फीयर रिजर्व में तीन जोन होते हैं, आपको याद रखना है, कोर, बफर और ट्रांजिशन। ठीक है, यहां पर यहां पर लिखे हुए हैं। चलिए अब आगे एक एक बायोस्फीयर रिजर्व हम यहाँ पर स्टडी करें, इससे पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट दे दूं। यदि आप हमारे साथ जुड़ करके किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारी रूट एप्लीकेशन के साथ जुड़ करके पढ़ सकते हैं, ना। यहाँ पर आपको डिफरेंट इंडिविजुअल सब्जेक्ट मिल जाते हैं, जैसे कि आप देखेंगे इकोनॉमी का कोर्स हो गया, geography हो गई, पॉलिटी हो गई, हिस्ट्री हो गया, साइंस हो गया, है ना। इंडिविजुअल आप सब्जेक्ट कोई भी पढ़ सकते हैं। इसके अलावा यदि आप geography पढ़ना चाहते हैं तो मुझसे geography भी पढ़ना चाह पढ़ सकते हैं, चाहे वो इंडियन geography हो, वर्ल्ड geography हो। इसके अलावा जीएस का फाउंडेशन एक बहुत ही अच्छा बैच हमने यहाँ पर लॉन्च किया है जिसका नाम है आरंभ बैच, जिस इसमें लगभग आपको यहाँ पर 11 सब्जेक्ट पढ़ने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पर मंथली करंट अफेयर की ई बुक भी मिल जाती है। ठीक है, तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, स्टेट पीसीएस, रेलवे, है ना, एसएससी, सभी एग्जाम के लिए जीएस का एक फाउंडेशन बैच है, इसको आप यहाँ पर अवेल कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी क्रेजी GkTrick की एप्लीकेशन है, यहाँ पर भी डिफरेंट कोर्सेज मिल जाते हैं, तो इनको आप अवेल कर सकते हैं। मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए डीएससीजीटी कूपन कोड को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो ये तो हो गया बायोस्फीयर रिजर्व। हमने यहाँ पर देख लिया कि इनकी डेफिनेशन क्या होते हैं, कौन-कौन से क्षेत्र होते हैं, सारी चीजें हमने डिस्कस कर लिया। अब एक एक करके जो भारत में 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं, ठीक है, इनको हम यहाँ पर देखते हैं। ठीक है, लेकिन एक चीज मैंने आपको बताई थी कि भारत सरकार के द्वारा 18 Biosphere रिजर्व घोषित किए गए हैं, लेकिन इनमें से 12 ऐसे हैं जो कि यूनेस्को द्वारा चिन्हित किए गए हैं, ठीक है। यूनेस्को का जो प्रोग्राम है उसके द्वारा चिन्हित किए गए हैं। तो पहले हम ये 12 डिस्कस करेंगे, फिर बचे हुए 6 डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो एक एक करके हम इनको डिस्कस करते हैं और कोशिश करेंगे इजीली इनको हम याद भी यहां पर कर पाए, ठीक है। तो जो पहला Biosphere रिजर्व है इसको हम बोलते हैं नीलगिरी संरक्षित क्षेत्र, या फिर ऐसा भी बोल सकते हैं नीलगिरी Biosphere रिजर्व, या फिर ऐसा भी बोल सकते हैं नीलगिरी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, ठीक है। भारत सरकार के द्वारा अभी हमने डिस्कस किया 1986 में यह कार्यक्रम लाया गया था। तो पहला जो इस कार्यक्रम के तहत Biosphere रिजर्व घोषित किया गया था वो यही था, नीलगिरी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, ठीक है। कहां पर स्थित है ये ज्यादा महत्वपूर्ण है, है ना। तो यहां पर तीन देश हैं, एक तो यहां पर कर्नाटक है, सॉरी यहां पर कर्नाटक है, यहां पर तमिलनाडु है और यहां पर केरल। ये तीन राज्य आपको दिख रहे होंगे, दक्षिण भारत के तीन राज्य हैं, ठीक है। यहां पर एक माउंटेन है बच्चों, है ना, कौन सा माउंटेन है? नीलगिरी। कौन सा माउंटेन है? नीलगिरी माउंटेन, ठीक है। देखिए यदि यहां पर मैं भारत का मैप बनाऊं, इसको हम कोशिश करेंगे इजीली याद कर पाए, ठीक है। ये दक्षिण भारत का हमारा मैप है, प्रायद्वीपीय भारत का, ठीक है। यहां पर तमिलनाडु है, केरल है और यहां पर कर्नाटक है, इस प्रकार से, ठीक है। यहां पर पश्चिमी घाट पर्वत आता है और यहां पर इस प्रकार से पूर्वी घाट पर्वत आता है, और ये दोनों जहां पर मिलते हैं वहां पर ही नीलगिरी पर्वत है, है ना। पूर्वी घाट पर्वत और पश्चिमी घाट पर्वत जहां पर आकर के मिलते हैं उसको ही हम क्या बोलते हैं, नीलगिरी बोलते हैं, ठीक है। तो ये तीनों राज्यों में पड़ता है नीलगिरी पर्वत, कहां पर? कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु, ठीक है। तीन राज्यों में ये नीलगिरी माउंटेन है और इसी नीलगिरी माउंटेन के क्षेत्र को हम नीलगिरी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र या फिर Biosphere रिजर्व कहते हैं, जो कि भारत का पहला Biosphere रिजर्व है। अब चूंकि पहला है तो महत्वपूर्ण भी है। कई बार यहां से क्वेश्चन आया है कि भारत का पहला जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है, तो नीलगिरी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कब बना था? 1986, है ना। तो ये तो भारत सरकार के द्वारा घोषित किया गया था। दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट कि यूनेस्को के द्वारा इसको कब घोषित किया गया था, यह काफी महत्वपूर्ण है ना। तो यूनेस्को के द्वारा इसको 2000, है ना, ईयर 2000 या फिर सन 2000 में यूनेस्को में यूनेस्को के द्वारा इसको घोषित किया गया था या फिर चिन्हित किया गया था आ, अपनी साइट में, आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। इसके क्षेत्र की बात करें तो 5520 वर्ग किलोमीटर, 5520 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्र है। अब इसमें बहुत सारे नेशनल पार्क और वन्यजीव अभ्यारण्य आ जाते हैं। अभी हमने डेफिनेशन में समझा था कि एक Biosphere रिजर्व में एक से अधिक नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आ सकती है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए थोड़ा हम इसकी थ्योरी भी देख लेते हैं। देखिए कहां कहां है, तीनों राज्यों में है, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक। नीलगिरी माउंटेन की भी बात करें तो तीनों राज्यों में पड़ता है, केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक, उससे आप याद कर सकते हैं। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, कई बार प्रीवियस लेक्चर में आपको बता चुका हूं, ठीक है।
भारत का पहला जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है और 2000 में यूनेस्को की यूनेस्को द्वारा इसको सूचीबद्ध किया गया था अपने man and the biosphere reserve programme में, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया था 1971 में ये प्रोग्राम आया था, ठीक है। अब देखिए इसके अंतर्गत कितने सारे नेशनल पार्क और बायोस्फीयर रिजर्व आ जाते हैं, जैसे कि Aralam national park, Mudumalai national park, Mukurthi national park, Nagarhole national park, Bandipur Karnataka में है ये national park, silent valley Kerala में है ये राष्ट्रीय उद्यान। इसके अलावा वायनाड, करिमपुणा, सत्यमंगलम, ये सब क्या है, वन्यजीव अभ्यारण्य है। तो इतने सारे नेशनल पार्क और वन्यजीव अभ्यारण्य नीलगिरी संरक्षित क्षेत्र या फिर नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के अंतर्गत आ जाते हैं, ठीक है। यहां पर ये इंपॉर्टेंट नहीं है, वैसे नहीं पूछेगा यहां से कि कौन-कौन से नेशनल पार्क आते हैं, लेकिन फिर भी पहला नेशनल पार्क हम पढ़ रहे हैं इसलिए थोड़ा सा आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने ये चीज बता दी है ना। यहां आपको राज्य याद रख लेना है, चूंकि पहला है तो इसका ईयर भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, दोनों ईयर इंपॉर्टेंट है, आप इसको दिमाग में रख लेना, ठीक है। तो ये इजिली आपको याद हो जाएगा, कोई बहुत बड़ा यहां पर टास्क नहीं है, ठीक है। यहां पर मैं दिखा देता हूं कि कितना बड़ा इसका क्षेत्र है। देखिए ये सभी जो ग्रीन कलर से आपको दिख रहे हैं ये अलग-अलग नेशनल पार्क और, अ, वन्यजीव अभ्यारण्य है, ठीक है, जैसे कि Rajiv Gandhi national park, Bandipur national park, ठीक है, मधुमलाई नेशनल पार्क, ये देखिए कितने सारे नेशनल पार्क है इसमें, ठीक है, वो सब मैंने आपको बता ही दिया। नेशनल पार्क ये इसके अंतर्गत जो आते हैं वो याद करने की आवश्यकता नहीं है, जस्ट मैंने आपको बता दिया, ठीक है। दूसरा है सुंदरवन बायोस्फीयर रिजर्व, है ना। अब सुंदरवन भी इजीली याद हो जाएगा, कहां पर है सुंदरवन? सुंदरवन का डेल्टा आपने पढ़ा होगा ना, गंगा और ब्रह्मपुत्र के द्वारा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाया जाता है। पश्चिम बंगाल आ, हमारे जो भारत का एक राज्य है, इसके अलावा बांग्लादेश है ना, ये दो जगह बनाता है। तो पश्चिम बंगाल में बनता है, तो यहां से आपको याद हो जाएगा कि सुंदरवन कहां पर है, पश्चिम बंगाल में है, ठीक है। 1989 में इसको भारत सरकार के द्वारा घोषित किया गया था बायोस्फीयर रिजर्व के के रूप में, ठीक है। सबसे पहले हम वो डिस्कस कर रहे हैं ये 12 है ना, जो यूनेस्को द्वारा चिन्हित किए गए हैं, इन 12 को हम पहले डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो दूसरा सुंदरवन है, ये पश्चिम बंगाल राज्य है, ये डेल्टाई रीजन है यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर ही ये आपको देखने को मिलता है, ठीक है। 2001 में यूनेस्को ने इसको सूचीबद्ध किया था अपने प्रोग्राम के अंतर्गत, याद रखना है, ठीक है। और रॉयल बंगाल टाइगर है ना, रॉयल बंगाल टाइगर यहां पर आप देख पा रहे होंगे, तो रॉयल बंगाल टाइगर के लिए ये जाना जाता है सुंदरवन बायोस्फीयर रिजर्व। इजीली याद हो जाएगा सुंदरवन से, चूंकि आपको पता है पश्चिम बंगाल में डेल्टा बनाती हैं गंगा ब्रह्मपुत्र नदियां, तो यहां से आप इजीली यहां पर याद इसको कर पाएंगे, बस ईयर आपको याद करना है, ठीक है। अगला है मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया था यहां पर सिर्फ स्थलीय भाग को संरक्षित नहीं किया जाता, बल्कि कोई तटीय और समुद्री क्षेत्र है जहां पर जैव विविधता देखने को मिलती है, उनको भी यहां पर बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में संरक्षित किया जा सकता है, ठीक है। तो मन्नार की खाड़ी बायोस्फीयर रिजर्व है, इसको 1989 में भारत सरकार के द्वारा चिन्हित किया गया था, तमिलनाडु राज्य के अंतर्गत ये आता है, है ना। आपको पता होगा ये वाला जो हिस्सा है, है ना, इसको हम क्या बोलते हैं, मन्नार की खाड़ी, श्रीलंका और तमिलनाडु राज्य के बीच में, कई बार हम पढ़ चुके हैं, है ना। तो यहां पर ही इस क्षेत्र को ही Biosphere रिजर्व के रूप में घोषित किया गया है, ठीक है। ये समुद्री गाय के लिए जाना जाता है ना। यहां से भी कई बार क्वेश्चन आ सकते हैं कि फलाना फलाना Biosphere रिजर्व किस जीव जंतु के लिए जाना जाता है। तो जो मन्नार की खाड़ी Biosphere रिजर्व है ये किस लिए जाना जाता है, समुद्री गाय। कुछ इस प्रकार की होती है, आप देख सकते हैं ना। एक तो गाय जो आप स्थलीय क्षेत्रों में देखते हैं, गाय हमारी माता वाली माता, ठीक है, और एक यहाँ पर ये समुद्री गाय भी होती है। तो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि समुद्री गाय के लिए कौन सा Biosphere रिजर्व जाना जाता है, ठीक है। इसके अलावा मन्नार की खाड़ी यहाँ पर आपको देखने को मिलती है, तो तमिलनाडु के अंतर्गत यह आता है। तो तीन हमने डिस्कस कर लिए, एक बार रिविजन कर लेते हैं, है ना। सबसे पहले हमने कौन सा देखा, सबसे पहले हमने देखा नीलगिरी, है ना। नीलगिरी दक्षिण भारत में एक माउंटेन भी है, एक Biosphere रिजर्व भी है। कहां कहां पर आ रहा है, केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु, ठीक है। सबसे पहला है 1986 में भारत सरकार के द्वारा इसको चिन्हित किया गया था और सन 2000 में यूनेस्को प्रोग्राम के अंतर्गत इसको लाया गया, ठीक है। दूसरा कौन सा है, है ना, दूसरा अभी हमने डिस्कस किया सुंदरवन। सुंदरवन चूंकि डेल्टा है तो ये भी आपको याद हो जाएगा, ठीक है। कहां पर है, वेस्ट बंगाल में है। 2001 में शामिल हुआ यूनेस्को के उसमें और 1989 में ये भारत सरकार के द्वारा घोषित किया गया, ठीक है। तीसरा हमने देखा कौन सा, मन्नार की खाड़ी, 2001 में यूनेस्को ने इसको शामिल किया, 1989 में घोषित किया गया, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला है नंदा देवी। नंदा देवी इजिली याद हो जाएगा। नंदा देवी कुमाऊं हिमालय या फिर उत्तराखंड राज्य की सबसे ऊंची चोटी है, कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। 7816 या फिर 7817 अलग अलग हाइट लिखी मिलती है, ये इसकी हाइट है, है ना, याद रखना है। नंदा देवी कुमाऊं हिमालय या फिर उत्तराखंड राज्य की हाईएस्ट माउंटेन पीक है, इसको आप याद रखना। और इसी के नाम पर, है ना, नंदा देवी के नाम पर ही यहां पर आपको Biosphere रिजर्व भी देखने को मिलता है, जो कि भारत सरकार के द्वारा 1988 में बनाया गया था और यूनेस्को ने इसको 2004 में चिन्हित किया। ये हिम तेंदुए के लिए जाना जाता है, ठीक है, हिम तेंदुआ। यहां पर आप देखेंगे जो भी क्षेत्र हैं, जो भी नेशनल पार्क हैं, ठंडा रीजन है तो हिम तेंदुआ जाना जाता है। इससे पहले हमने जो नेशनल पार्क वाला टॉपिक डिस्कस किया था उसमें देखा था कि हेमिस नेशनल पार्क, है ना, हेमिस नेशनल पार्क जो कि भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है, 4400 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, यह भी हिम तेंदुए के लिए जाना जाता है ना। तो इस रीजन में चूंकि ठंडा क्षेत्र है तो हिम तेंदुए देखने को मिलते हैं। तो नंदा देवी इजिली याद हो जाएगा, उत्तराखंड में है, ठीक है। बस थोड़ा सा ईयर आपको याद रखना है, खासतौर पर यूनेस्को वाला। अगला है नौकरेक। नौकरेक नेशनल पार्क भी है, कहां पर है, मेघालय, है ना। मेघालय में नौकरेक आपको एक नेशनल पार्क भी देखने को मिलेगा, ठीक है।
तो यूनेस्को में 2009 में शामिल हुआ था, आपको याद रखना है, और लाल पांडा के लिए ये जाना जाता है, तो आपको याद रखना है। मेघालय के अंतर्गत देखने को मिलता है। नोकरेक एक नेशनल पार्क का नाम है और उसी नेशनल पार्क, अ, को बायोस्फीयर रिजर्व भी घोषित किया गया है, कुछ क्षेत्र और उसको मैं ऐड करके, तो आपको याद रखना है। 1988 में भारत सरकार के द्वारा घोषित किया गया था और यूनेस्को ने इसको 2009 में चिन्हित किया, ठीक है, 2009 में। चूंकि, अ, नेशनल पार्क भी है तो इजिली आपको ये याद हो जाना चाहिए। पचमढ़ी, अगला है पचमढ़ी। 1999 में इसको भारत सरकार ने घोषित किया और यूनेस्को ने इसको 2009 में चिन्हित किया। कहां पर है? मध्य प्रदेश राज्य में है। कहां पर है? मध्य प्रदेश। अब मध्य प्रदेश में पता होगा पचमढ़ी एक हिल स्टेशन है, है ना। पचमढ़ी क्या है? पर्वतीय नगर बोल लीजिए या फिर हिल स्टेशन बोल लीजिए। हिल स्टेशन क्या होता है? पर्वतीय नगर। आप घूमने जाते हैं ना, खासतौर पर शिमला, मनाली, कुल्लू, है ना, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में बहुत सारे हमने हिल स्टेशन पढ़े हैं, पूरा हिमालय मैंने आपको पढ़ा रखा है। तो पर्वतीय नगर जो होता है, हिल स्टेशन जो होता है, जहां पर लोग घूमने जाते हैं, तो पचमढ़ी मध्य प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन है। कहां पर है? सतपुड़ा। इसको सतपुड़ा की रानी भी कहा जाता है। सतपुड़ा में जो महादेव पर्वत है, जो महादेव पर्वत है, इसमें ही पचमढ़ी एक पर्यटन स्थल है, एक हिल स्टेशन है। जल्दी से बता दो इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, है ना। सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी बोल लीजिए, है ना, यहां पर पचमढ़ी में ही आपको देखने को मिल जाती है। तो इसका आपको कमेंट में आंसर देना है, ठीक है। तो इजीली आप याद कर पाएंगे पचमढ़ी वहां पर एक हिल स्टेशन भी है और पचमढ़ी नाम से ही यहां पर क्या है, बायोस्फीयर रिजर्व है। कहां पर है? मध्य प्रदेश में है। 1999 में भारत सरकार के द्वारा इसको चिन्हित किया गया था और यूनेस्को ने इसको 2009 में मान्यता दी। आपको याद रखना है, काफी महत्वपूर्ण है ना। गिलहरी के लिए ये जाना जाता है, ठीक है। तो नंदा देवी चूंकि माउंटेन पीक है, उत्तराखंड इजिली याद हो जाएगा। नोकरेक नेशनल पार्क भी है मेघालय में, इजिली याद हो जाएगा। पचमढ़ी हिल स्टेशन है एक, अ, सतपुड़ा के अंतर्गत, तो ये भी इजिली याद हो जाएगा। अगला सिमलीपाल, सिमलीपाल नेशनल पार्क भी आपको देखने को मिलता है, ठीक है, उड़ीसा में है। यहां पर यूनेस्को ने इसको 2009 में चिन्हित किया था, भारत सरकार के द्वारा 1994 में इसको घोषित किया गया था। यह भी रॉयल बंगाल टाइगर के लिए जाना जाता है, चूंकि लगा हुआ क्षेत्र है तो यह भी रॉयल बंगाल टाइगर के लिए जाना जाता है। अगला है अचान कमार अमरकंटक, अचान कमार अमरकंटक। अमरकंटक भी आपने सुना ही होगा, कई बार मैंने आपको बताया है। जो सतपुड़ा का, अ, पूर्वी विस्तार है उसको हम बोलते हैं मेकाल, है ना। सतपुड़ा तीन भागों में है, यहां पर इस प्रकार से राजपीपला श्रेणी है ना, राजपीपला, इसको हम बोलते हैं महादेव बीच वाले एक्सटेंशन को, और इसको हम बोलते हैं मेकाल। और मेकाल श्रेणी में ही आपको अमरकंटक प्लेटू या फिर अमरकंटक रीजन दिखाई देता है, जहां से नर्मदा और सोन नदियां निक-, निकलती हैं, है ना। तो ये भी आपको पता होगा मध्य प्रदेश में ही स्थान है। तो अचान कमार अमरकंटक, है ना। ज्यादातर हिस्सा इसका मध्य प्रदेश में आता है, थोड़ा बहुत हिस्सा इसका छत्तीसगढ़ में भी आता है। तो ये भी इजीली आप याद कर पाएंगे क्योंकि अमरकंटक इसके नाम पर है। तो ये कहां पर है? मध्य प्रदेश राज्य में है। 2005 में भारत सरकार के द्वारा इसको घोषित किया गया था और यूनेस्को ने इसको 2012 में चिन्हित किया, ठीक है। तो ये कितने हो गए, मैंने आठ याद कर लिए। आठ में से आठ में किसी कोई दिक्कत आपको नहीं आनी चाहिए, क्योंकि किसी ना किसी नेशनल पार्क, किसी ना किसी माउंटेन पीक, किसी ना किसी हिल स्टेशन, किसी ना किसी वहां की पर्टिकुलर जगह के नाम पर ये सारे क्या हैं, बायोस्फीयर रिजर्व हैं। अगला ग्रेट निकोबार, अंडमान और निकोबार आइलैंड, जो कि भारत का सबसे बड़ा आइलैंड है, यहां पर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। यूनेस्को ने इसको 2013 में चिन्हित किया। जलीय घड़ियाल के लिए जाना जाता है। घड़ियाल क्या होता है? जैसे मगरमच्छ होता है उसी टाइप का एक घड़ियाल भी होता है, बस उसकी थोड़ी चोंच लंबी होती है ना। जैसे मगरमच्छ का मुंह थोड़ा छोटा होता है, घड़ियाल की चोंच थोड़ा लंबी होती है, ठीक है। तो ग्रेट निकोबार यहां पर अंडमान निकोबार में आपको देखने को मिलेगा, याद रखना है। अगला है, तो ये तो पूरा आइलैंड के नाम पर ही है, तो इजिली आप इसको याद कर पाएंगे। अगला है कंचनजंगा, है ना। कंचनजंगा भारत में हिमालय की सबसे ऊंची माउंटेन पीक है ना। कितनी ऊंचाई है? पचासी पंचानवे या फिर पचासी छियासी, दो हाइट मिलती हैं इसकी, है ना, पचासी छियासी, पचासी पंचानवे, जो भी आपके एग्जाम में आए वो आप टिक कर सकते हैं, दोनों कभी नहीं आएगा, ठीक है। कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं। तो कंचनजंगा कहां पर है? सिक्किम में, हमने डिस्कस किया है। भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है, सिक्किम के अंतर्गत आता है। 2000 में भारत सरकार ने इसको घोषित किया था और यूनेस्को के द्वारा 2018 में, लेटेस्ट ही है, बहुत ज्यादा पुरानी नहीं है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाती है ना। लाल पांडा के लिए ये जाना जाता है। बायोस्फीयर रिजर्व आपको याद रखना कहां पर है, सिक्किम राज्य में यहां पर आपको देखने को मिलता है। अगला है अगस्त्य मलाई, ठीक है, अगस्त्य मलाई जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र। अब देखेंगे मलाई, मधुमलाई, इस टाइप की जो नाम है आपको साउथ में ही, दक्षिण भारत में ही देखने को मिलते हैं। तो जो अगस्त्य मलाई बायोस्फीयर रिजर्व है ये आपको केरल और तमिलनाडु में देखने को मिलता है। इसका ज्यादातर हिस्सा आपको केरल में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो याद रखना है केरल और तमिलनाडु के अंतर्गत ये आता है। यूनेस्को ने 2018 में इसको शामिल किया। एशियाई हाथी के लिए ये जाना जाता है, तो याद रख लेना, ठीक है। चलिए आगे है पन्ना। पन्ना आप जानते ही होंगे, पन्ना सुनते ही आपको हीरा याद आता होगा, है ना। यहां पर जो मध्य प्रदेश राज्य है, ठीक है, यहां पर विंध्य क्रम की चट्टानों से, यहां पर विंध्य क्रम की चट्टानों से जो पन्ना जिला है मध्य प्रदेश का एक, यहां से हीरे का खनन किया जाता है। मतलब एक प्रकार से मध्य प्रदेश का एकाधिकार ही है और खासतौर पर पन्ना जिले का, पन्ना जो जिला है इसका एकाधिकार है डायमंड के प्रोडक्शन में, ठीक है। तो 2011 में इसको शामिल किया गया था और 2020 में यूनेस्को ने इसको चिन्हित किया। सांवर और हिरण के लिए ये प्रसिद्ध है, आपको याद रखना है। तो पन्ना अक्सर आप जानते ही हैं मध्य प्रदेश में है, तो यहां से इजिली आपको याद हो जाएगा। अगला है दिहांग और दिवांग, है ना। दिहांग जो ब्रह्मपुत्र नदी है, जब ये अरुणाचल प्रदेश में एंटर करती है तो उसको हम दिहांग के नाम से जानते हैं। ये हमने पढ़ रखा है ना, ब्रह्मपुत्र नदी मैंने आपको पढ़ा रखी है। तो इजीली आप बता पाएंगे कि अरुणाचल प्रदेश में दिहांग दिवांग Biosphere रिजर्व है। मैं आपको रिलेट इसलिए कर रहा हूं कहीं माउंटेन से, कहीं नदी से, कहीं हिल स्टेशन से, है ना, कहीं नेशनल पार्क से, ताकि आपको इजीली याद हो जाए, ठीक है। तो दिहांग से आप इसको याद कर सकते हैं, कस्तूरी मृग के लिए ये जाना जाता है अरुणाचल प्रदेश के अंतर्गत, ठीक है। तो कितने हो गए, देखिए एक चीज बताना मैं यहां पर भूल गया, है ना, ये बारह तक टोटल मैंने आपको बताया था, बारह जो हैं ये यूनेस्को ने चिन्हित किए हैं अपने प्रोग्राम मैन एंड the जो Biosphere प्रोग्राम था यूनेस्को का, उसमें कितने बारह Biosphere रिजर्व को चिन्हित किया गया है, ठीक है। तो ये बारह पूरे हो गए, ठीक है। अब इसके बाद से जो आएंगे उसमें सिर्फ आपको एक ही ईयर लिखा मिलेगा जो कि भारत सरकार के द्वारा उसको घोषित किया गया है, ठीक है। तो ये बारह के बारह आपको याद रख लेना है, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगला तेरहवां मैंने आपको बता दिया दिहांग दिवांग, ठीक है, नाइनटीन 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 नाइनटी एट में भारत सरकार के द्वारा इसको घोषित किया गया था, अरुणाचल प्रदेश में है। अगला है डिब्रू सैखोवा, ठीक है, एक नेशनल पार्क भी है डिब्रू सैखोवा और एक Biosphere रिजर्व भी है, असम के अंतर्गत आता है, याद रखना है। अब इसकी विशेषता क्या है, ये सबसे छोटा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है, चूंकि सबसे छोटा है इसलिए इंपॉर्टेंट भी है और इसका क्षेत्रफल भी इंपॉर्टेंट है। सात सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर, सात सौ पैंसठ स्क्वायर किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। कहां पर है बच्चों, असम राज्य के अंतर्गत आता है, ठीक है। डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क के नाम से आप इसको याद कर सकते हैं। अगला है मानस, कौन सा है मानस, मानस नेशनल पार्क भी आपने सुना होगा, मानस नदी भी देखी होगी आपने, ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, ठीक है। तो मानस जो Biosphere रिजर्व है, ठीक है, मानस नेशनल पार्क का भी एरिया इसमें आता है, तो असम राज्य में ही देखने को मिलता है। एशियाई हाथी और गोल्डन लंगूर के लिए ये जाना जाता है, ठीक है। अगला है कच्छ का रण, सोलहवें नंबर का Biosphere रिजर्व है। कच्छ का रण कहां पर है, गुजरात में है, आप जानते ही होंगे, ठीक है, गुजरात का। इसकी विशेषता क्या है, ये सबसे बड़ा है, बारह हजार चार सौ चौवन वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर यह फैला हुआ भारत का सबसे बड़ा Biosphere रिजर्व है। चूंकि सबसे बड़ा है तो इसका एरिया भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना, कच्छ का रण, ठीक है। कच्छ का रण जो Biosphere रिजर्व है कहां पर है, गुजरात में है, भारत का सबसे बड़ा Biosphere रिजर्व है। तो सबसे बड़ा, सबसे छोटा, इस प्रकार के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में देखने को मिलते हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे डिस्कस कर लें। चलिए अगला है सत्रहवां नंबर का है कोल्ड डेजर्ट। कोल्ड डेजर्ट कहां पर है, हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में आपको कोल्ड डेजर्ट Biosphere रिजर्व देखने को मिलता है, ठीक है। अब इसकी विशेषता क्या है, ये भारत में सबसे उत्तर, सबसे नदर्न है ना, नॉर्थ, सबसे नदर्न मोस्ट Biosphere रिजर्व सब मतलब सबसे उत्तर में, मतलब आप पूरे भारत का मैप देखेंगे तो अभी हमने लद्दाख में, जम्मू कश्मीर में कोई भी डिस्कस नहीं किया, सिर्फ अभी हम हिमाचल प्रदेश का ही डिस्कस कर रहे हैं सबसे। तो ये कौन सा हो गया, सबसे नदर्न मोस्ट हो गया। तो कई बार एक आध बार ऐसा भी क्वेश्चन आया है कि भारत का सबसे नदर्न मोस्ट बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है, तो कोल्ड डेजर्ट। यदि सबसे साउथ का पूछ ले, है ना, तो कौन सा आप डिस्कस कर, कौन सा बताएंगे, जो यहाँ पर अभी हमने अंडमान निकोबार में डिस्कस किया था, है ना, तो उसको आप बताएंगे। तो ऐसे भी क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। चलिए अगला है लास्ट अठारहवां, है ना, टोटल हमने अठारह डिस्कस किए थे, तो अठारहवां जो लास्ट है वो है शेषचलम पहाड़ियां। शेषचलम पहाड़ियां कहां आपको आंध्र प्रदेश राज्य में देखने को मिलती हैं। तो शेषचलम पहाड़ियां जो हैं दो हज़ार दस में इसको घोषित किया गया था, आंध्र प्रदेश राज्य में है, ठीक है। ये स्लेंडियर लोरिस नाम के जीव के लिए जाना जाता है, ठीक है। तो बच्चों ये अठारह टोटल हमने बायोस्फीयर रिजर्व यहां पर घोषित कर ली, अठा सॉरी अठारह बायोस्फीयर रिजर्व हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिए, जिसमें से बारह हमने यूनेस्को का जो प्रोग्राम है उसके अंतर्गत जो यूनेस्को ने चिन्हित किए हैं उसको भी हमने यहाँ पर डिस्कस किए हैं। कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व कब बना था, है ना, हालांकि जो यूनेस्को वाले हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आप थोड़ा ध्यान से देख लेना। कौन सा सबसे बड़ा है, कौन सा सबसे छोटा है, कौन सा सबसे पहला है, ऐसे क्वेश्चन ज्यादा देखने को मिलते हैं, है ना। एरिया जिसका सबसे ज्यादा एरिया उसका एरिया भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। कोई खास जीव के लिए, जैसे हमने देखा था जो मन्नार की खाड़ी वाला यहाँ पर था, है ना, वो जंगली गाय के लिए जाना जाता है। तो ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में आ जाते हैं। ये सभी क्वेश्चन आपको ध्यान से पढ़ने हैं, ठीक है। अब हम कुछ क्वेश्चंस भी यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है, जो कि ऑलरेडी एग्जाम्स में आए हुए हैं। पहला क्वेश्चन है, आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? अकॉर्डिंग टू एरिया सबसे बड़ा, ठीक है। तो बारह हजार चार सौ चौवन है ना, बारह हजार चार सौ चौवन वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर कच्छ कारण क्या था, कच्छ कारण, ठीक है, कच्छ कारण जो बायोस्फीयर रिजर्व है ये भारत का सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व है। अब जल्दी से कमेंट में बताओ सबसे छोटा कौन सा है, है ना, इसका आंसर आपको कमेंट में देना है। अगला है वर्तमान में भारत में बायोस्फीयर रिजर्व की संख्या कितनी है, ठीक है, तो अठारह। भारत में वर्तमान में अठारह बायोस्फीयर रिजर्व हैं। और यदि ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि मैन एंड the UNESCO जो प्रोग्राम है, man and the biosphere reserve का जो यूनेस्को का प्रोग्राम है उसके अंतर्गत उसने यूनेस्को ने कितने चिन्हित किए हैं, तो बारह बायोस्फीयर रिजर्व चिन्हित किए हैं। तो ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, आपको याद रखना है, ठीक है। अगला है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में स्थित है, ठीक है, तो तीन राज्य में ये स्थित है, तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक, ठीक है। तो तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक। और चूंकि नाइनटीन एटी सिक्स में सर्वप्रथम भारत सरकार के द्वारा इसको घोषित किया गया था, तो इसलिए इसका महत्व और ज्यादा बढ़ जाता है। और यूनेस्को ने इसको अपने प्रोग्राम में 2000 में शामिल किया, तो और भी ज्यादा महत्वपूर्ण ये हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कोल्ड डेजर्ट, जिसको हम शीत मरुस्थल भी बोलते हैं, Biosphere रिजर्व किस राज्य में स्थित है? मैंने बताया था सबसे नदर्न मोस्ट Biosphere रिजर्व है, तो हिमाचल प्रदेश राज्य के अंतर्गत आता है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला देख लेते हैं, यूनेस्को ने मैन एंड Biosphere रिजर्व कार्यक्रम की शुरुआत कब की? तो 1971 में यूनेस्को ने इस प्रोग्राम की शुरुआत की। काफी महत्वपूर्ण ये प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम के अंतर्गत भारत के बारह Biosphere रिजर्व को यूनेस्को ने चिन्हित किया है या फिर दर्जा दिया है, है ना। अगला है भारत के कितने Biosphere रिजर्व को यूनेस्को ने man and biosphere reserve programme, जिसको एम ए बी प्रोग्राम भी बोलते हैं, के तहत अंतरराष्ट्रीय स्तर पर मान्यता दी है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, बारह Biosphere रिजर्व को मान्यता दी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है भारत सरकार द्वारा Biosphere रिजर्व नामक योजना किस वर्ष से कार्यान्वित की गई? ठीक है, तो 1986 पहला जो Biosphere रिजर्व था वो नीलगिरी Biosphere रिजर्व था, ठीक है, याद रखना है आपको 1986 में। निम्न में से कौन सा बीपी Biosphere रिजर्व यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल नहीं है? अब ये देखिए अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन से यूनेस्को की धरोहर के अंदर अंतर्गत संरक्षित है और कौन-कौन से नहीं है। तो पचमढ़ी तो है, है ना, नौकरेक भी है, डिब्रू सैखोवा नहीं है, ठीक है, ये नहीं है, डिब्रू सैखोवा नहीं है, ठीक है, और मन्नार की खाड़ी भी है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, डिब्रू सैखोवा जो है ये यूनेस्को के मैव कार्यक्रम के अंतर्गत नहीं आता, आपको याद रखना है। तो आपको पता होना चाहिए पूरे के पूरे 12 Biosphere रिजर्व जो कि यूनेस्को ने अपने कार्यक्रम में या फिर प्रोग्राम में संरक्षित किए हैं, ठीक है। अगला है यहाँ पर कुछ आपको Biosphere रिजर्व दिए हैं, यहाँ पर राज्य दिए हैं, आपको मैच करना है, ठीक है। सिमलीपाल आपको पता ही होगा उड़ीसा में है, तो पहले का हो जाएगा 3, है ना। अगस्त्यमलाई खासतौर पर केरल और तमिलनाडु में, तो केरल हम इसको मान लेते हैं। कोल्ड डेजर्ट हिमाचल प्रदेश, तो 2 मान लेते हैं इसको, और शेषचलम या आंध्र प्रदेश तो 4, 3 1 4 2, 3 1 3 1 4 2, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है ना। सिमलीपाल कहां पर है? उड़ीसा में, तो 3 हो जाएगा। अगस्त्यमलाई ये केरल में है, ठीक है, है ना। और कोल्ड डेजर्ट कहां पर है? हिमाचल प्रदेश, तो 2 हो जाएगा, और शेषचलम 4, 3 1 4 2 कहीं नहीं है, 3 1, इसको ऐसा कर लो 3 1 4 2, है ना, तो ये आंसर इसका सही हो जाएगा, ठीक है, 3 1 4 2 इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बच्चों एक और क्वेश्चन है, इसको भी देख लेते हैं, ठीक है।
चलिए, अचान कमार अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में है? अचान कमार, मैंने आपको बताया था अमरकंटक से याद रख लेना, ठीक है। मध्य प्रदेश में ज्यादातर इसका हिस्सा है और थोड़ा बहुत हिस्सा इसका छत्तीसगढ़ राज्य में भी आता है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, अमरकंटक से आपको याद रखना है, क्योंकि मेकाल श्रेणी के अंतर्गत नर्मदा का उद्गम, सोन का उद्गम यहां से ही होता है, तो ऐसे आप इसको याद कर सकते हैं। तो ये बच्चों कुछ हमने क्वेश्चन भी डिस्कस कर लिए कि किस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में हमें देखने को मिलते हैं, और I think biosphere reserve वाला टॉपिक भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। तो जो भी पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं अच्छे से इनको आप डिस्कस, अच्छे से आप इनको पढ़ लेना, काफी महत्वपूर्ण है, बार बार यहां से एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो फिलहाल आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही। यदि आप मुझसे geography पढ़ना चाहते हैं तो हमारी रूट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पर आप मुझसे इंडियन geography और वर्ल्ड geography पढ़ सकते हैं और डिफरेंट सब्जेक्ट भी अलग-अलग एक्सपर्ट फैकल्टी के साथ जुड़ करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। वीडियो अच्छा लगता है तो कोई कमेंट भी कर सकते हैं, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है क्योंकि कंटेंट बनाने में काफी मेहनत लगती है। तो मुलाकात होगी अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखें और पढ़ते रहें। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।